हेलो दोस्तों, मैं बुलू रंजन स्वागत करता हूं मेरा चैनल ITI shortcut में। आज हम एक शॉर्ट वीडियो में जानने का कोशिश करेंगे कि forging में यूज होने वाली पंच और Drift के बारे में। पंच का उपयोग होल यानी छेद को बनाने के लिए किया जाता है। anvil का ऊपर में जो दो होल होता है, आप जैसे फिगर में देख पा रहे होंगे, इसी का मदद से पंच होल करता है। वो राउंड होल हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, ओवल शेप हो सकता है और रेक्टेंगुलर भी हो सकता है। Drift का उपयोग प्रीवियसली पंच होल को बड़ा करने के लिए किया जाता है। पंच और Drift 0.8% कार्बन स्टील से बने होते हैं और हार्डन और टेम्पर होते हैं। Drift को पकड़ने के लिए एक तार का हैंडल का उपयोग किया जाता है। ये हो गया उसके बारे में इंफॉर्मेशन। अब चलते हैं उसका प्रिकॉशन के बारे में। उसका जो कठोरता हार्डन बनाने रखने के लिए उसको यूज करने के बाद Drift और पंच को पानी में ठंड किया जाता है। हैंडल को सिक्योरली टाइट किया जाता है क्योंकि यूज टाइम में वो पंच और Drift बाहर निकल सकता है। ऐसे ही टेक्निकल इन्फॉर्मेशन के लिए सब्सक्राइब टू ITI shortcut.